C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ।
सबक नंबर पाँच, Teen Sawaal. ये Bihar की Lok Kahani है। सफ़ा नंबर पच्चीस। Magadh के करीब एक गाँव में एक औरत रहती थी। उसका शौहर मर चुका था। उसके एक Ladka था और वो अपने लड़के को पढ़ाना चाहती थी। उसकी ख्वाहिश थी कि वो पढ़ लिख कर बड़ा आदमी बने, इसलिए उसने अपने लड़के को एक मदरसे में दाखिल कर दिया। Ladka बहुत Mehanati था। वो जल्दी ही खूब पढ़ने लगा। उसका दिल मदरसे में खूब लगता और वो अपना सारा वक्त पढ़ने लिखने में गुजारता। एक रात लड़के ने Khawab देखा कि उसकी Shaadi Magadh की Rajkumari के साथ हो गई। आँख खुली तो वो बड़ा खुश हुआ। उसे बहुत हँसी आई, लेकिन फौरन ही उसे ख्याल आया कि ये कैसे हो सकता है, कहाँ वो और कहाँ Magadh की Rajkumari. ये सोचकर उसे बहुत रोना आया और वो फूट फूट कर रोने लगा। उसकी माँ ने जब ये हालत देखी तो उसने कहा, बेटा क्या बात है, कैसी तबीयत है? अभी तो तू हंस रहा था और अब रो रहा है। बच्चों, इसमें एक तस्वीर है। इसमें एक औरत एक लड़के से बात कर रही है, यानी माँ अपने बेटे से बात कर रही है। सफ़ा नंबर छब्बीस। लड़के ने कोई जवाब नहीं दिया। वो चुपचाप मदरसे चला गया। मदरसे में भी उसका दिल नहीं लगा। पढ़ते पढ़ते जब उसे अपने Khawab का ख्याल आया तो वो पहले हंसा और फिर रोने लगा। उसके Guru ने, यानी उसके उस्ताद ने रोने और हंसने की वजह पूछी, लेकिन वो कुछ ना बोला। इस बात पर Guru को बहुत गुस्सा आया और उन्होंने उसे सज़ा दे दी। वो जब घर लौटा तो उसकी माँ ने उसकी बुरी हालत देखी। वो फौरन रोती पीटती Raja के पास गई।
Raja ने Guru को बुलाया और सज़ा देने की वजह पूछी। Guru ने कहा, हुजूर, जब मैं सब लड़कों को पढ़ा रहा था, उस वक्त ये पहले तो हंसा और फिर रोने लगा। मैंने उससे हंसने की और रोने की वजह पूछी तो उसने कोई जवाब नहीं दिया। इसी बात पर मुझे गुस्सा आ गया और मैंने उसे सज़ा दे दी। Raja ने लड़के से उसके रोने और हंसने की वजह पूछी तो लड़के ने Raja को भी कोई जवाब नहीं दिया। Raja को बहुत गुस्सा आया और उसने उसे Jail में बंद करने का हुक्म दे दिया। लड़के की माँ Raja के सामने बहुत रोई, मगर Raja ने उसको बाहर निकलवा दिया। इसमें एक तस्वीर है और इस तस्वीर में एक औरत खड़ी है और Jail के पीछे यानी कैद के पीछे एक Ladka खड़ा है, वो उससे बात कर रही है। इसी तरह कुछ दिन गुजर गए। एक दिन बाजार में कुछ ऐलान हो रहा था। Ladka भी Jail की कोठड़ी से खिड़की के करीब आकर खड़ा हो गया। उसने सुना कि Raja के पास Teen लकड़ियाँ हैं, जो कोई उसे ये बता दे कि उनमें से कौन सी लकड़ी सिरे की है, यानी कौन सी लकड़ी ऊपर की है। सफ़ा नंबर सत्ताईस। कौन सी बीच की और कौन सी नीचे की, तो Raja उसे एक हजार अशरफिया देगा। लड़के ने जब ये सुना तो बहुत जोर से हंसा, हा हा हा। उधर से एक बुढ़िया गुजर रही थी। उसने पूछा, बेटा तू क्यों हंस रहा है? लड़के ने कहा, अम्मा ये ऐलान सुन रही हो, ये कोई मुश्किल बात है, ये तो मैं ही बता सकता हूँ। बुढ़िया बहुत खुश हुई। उसने कहा, बेटा तो मुझे बता दे, मैं तुझे दुआएं दूंगी। लड़के ने कहा, अच्छा अम्मा, तुम जाकर पानी की हौज में बारी बारी इन Teen लकड़ियों को डालना। जो लकड़ी एकदम से पानी में बैठने लगे वो सिरे की होगी, जो थोड़ी तैर कर फिर नीचे की तरफ जाए वो बीच की होगी, और जो तैरती रहे वो सबसे नीचे की होगी। बुढ़िया खुश खुश चली गई। अगले दिन दरबार हुआ। Raja ने एक फूल रख दिया और कहा कि जो इन सवालों के जवाब देना चाहे वो फूल उठा ले। बुढ़िया फौरन आगे बढ़ी और उसने उसके सवालों का जवाब दे दिया। Raja बहुत खुश हुआ और उसे एक हजार अशरफियां दे दी।
कुछ दिन इसी तरह से बीत गए। एक दिन फिर शोर सुनाई दिया तो लड़का खिड़की के करीब आया। उसने देखा कि बुढ़िया आज भी उसकी खिड़की के पास खड़ी है। लड़के ने पूछा, अम्मा क्या बात है, क्या आज फिर Raja ने कोई ऐलान कराया है? बुढ़िया उसे दुआएँ देने लगी और बोली, हाँ बेटा, Magadh के Raja ने हमारे Raja के पास Teen गायें भेजी हैं और एक ख़त भेजा है। अब Raja ने ऐलान कराया है कि जो कोई ये बता दे कि इसमें माँ कौन सी है, बेटी कौन सी है और बेटी की बेटी कौन सी है, उसे दो हजार अशर्फियाँ दी जाएँगी। Ladka बोला, अरे ये क्या मुश्किल है, बेटा मुझे बता दे, देख मैं बड़ी गरीब हूँ, तुझे दुआएँ दूँगी और आधा इनाम तुझे दे जाऊँगी। लड़के ने कहा, अच्छा तुम ऐसा करना कि एक जगह हरी घास इकट्ठा करके उसके चारों तरफ बाँस का घेरा बना देना। घेरा इतना ऊँचा हो कि गायें आसानी से न कूद सके। Teen दिन तक तुम उन गायों को भूखा रखना और फिर उन्हें छोड़ देना। जो गायें सबसे पहले घेरे को फांद कर घास खाने के लिए अंदर घुस जाए उसे बेटी की बेटी समझना, और जो उसके बाद जाए वो बेटी, और जो सबसे आखिर में रह जाए वो माँ होगी। सफ़ा नंबर अट्ठाईस। बुढ़िया दुआएँ देती चली गई। अगले दिन दरबार हुआ और इसी तरह Raja ने फूल रखा। बुढ़िया ने बढ़कर उसे उठा लिया और कहा, हुजूर मुझे Teen दिन का वक्त दीजिए, मैं आपको बता दूँगी। Raja ने उसे Teen दिन का वक्त दे दिया। बुढ़िया ने इसी तरह किया जैसे लड़के ने बताया था और चौथे दिन Raja को सब बता दिया। Raja बहुत हैरान हुआ और उसने वो इनाम उसे दे दिया। बुढ़िया खुश होती हुई उस लड़के की कोठरी से गुजरी और आधा इनाम उसे दे दिया।
कुछ दिन गुजर गए, Magadh के Raja ने एक दिन Raja को खत लिखा, सुना है तुम्हारे यहाँ बहुत अक्लमंद लोग रहते हैं। मैं अपने कमरे में चार कागज़ रख रहा हूँ, उनमें इनाम लिखे हुए हैं, जो उनको इसी तरह से निकाले कि मुझे पता भी ना चले, उसे इनाम दिया जाएगा। उन कागज़ों को पाने वाले से ही मैं Rajkumari की Shaadi करूँगा। अब अगर कोई नौजवान ये हिम्मत करे तो अपनी किस्मत आजमा सकता है। Raja ने उसका भी ऐलान करा दिया। वो चाहता था कि उसके राज की बात नीची ना हो। बुढ़िया ने जब ये ऐलान सुना तो फिर लड़के के पास आई। लड़के ने कहा, ये कौन सी मुश्किल बात है? ये काम तो मैं भी कर सकता हूँ। बुढ़िया ने Raja को खबर दी और बुढ़िया से Raja को ये भी मालूम हो गया कि उसके दूसरे सवालों का जवाब भी उसी लड़के ने दिया था। तो वो बहुत खुश हुआ और Raja ने लड़के को Jail से बाहर निकलवा दिया और पूछा, क्या तुम ये काम कर सकते हो? लड़के ने कहा, मुझे दो नौकर और चार महीने के खाने का खर्च चाहिए। Raja ने उसे दो नौकर भी दिए और चार महीने के लिए खाने पीने का खर्च भी दे दिया। अब लड़के ने उन अशर्फियों से जो बुढ़िया ने दी थी, तिजारत का सामान ख़रीदा, यानी बिज़नेस का सामान ख़रीदा और Magadh में जा उतरा। उसने एक मकान किराए पर लिया और वहाँ पर रहने लगा। दो चार रोज़ बाद उसने Mahal का चक्कर लगाया। Mahal पर तो बड़ा सख्त पहरा था। कुछ देर सोचने के बाद उसके जहन में एक तरकीब आई। उसने राजमहल के अस्तबल के रखवाले से बात की और उसे रुपये का लालच दिया। अस्तबल का रखवाला उसे Mahal में ले जाने के लिए तैयार हो गया। लड़के ने काले कपड़े पहने और चल दिया। अस्तबल के मालिक ने उसे घास के अंदर छुपाकर Mahal में दाखिल कर दिया। सफ़ा नंबर उनतीस। रात के बारह बजे तक वो छुपा रहा और उसके बाद काले कपड़े पहनकर Mahal में दाखिल हो गया। थोड़ी ही देर में उसे Raja के सोने का कमरा भी मालूम हो गया। कमरे के बाहर दो दासियाँ खड़ी थीं। लड़के ने बिल्ली किसी बोली आवाज़ निकाली और ज़मीन पर बहुत सारे मोती बिखेर दिए।
दासियाँ जैसे ही बिल्ली भगाने दौड़ी, उन्होंने चमकदार मोती देखे और तो वो उन्हें चुनने के लिए बैठ गईं। Ladka जल्दी से कमरे में दाखिल हो गया। उसने देखा कि Raja बेखबर सो रहा है। उसने कमरे में हर तरफ़ नज़र दौड़ाई, मगर कोई ऐसी जगह नज़र नहीं आई जहाँ कोई कागज़ होता। उसने पलंग पर नज़र डाली। पलंग के पाए खास किस्म के नज़र आए। उसने सोचा, हो न हो, कागज़ इन्हीं में है। लड़के ने फ़ौरन एक डिबिया निकाली और उसको Raja के पैरों के पास छोड़ दिया। उस डिबिया में चींटियाँ थीं। जैसे ही Raja पर चींटियाँ चढ़ीं, वो घबरा गया, उठा और अपने बदन को खुजलाने लगा। उसने जब देखा कि जिस्म पर चींटियाँ ही चींटियाँ हैं तो जल्दी से बराबर के कमरे में कपड़े बदलने चला गया। ये Ladka जो काले कपड़े पहने भूत बना खड़ा था, जल्दी से निकला और पलंग को उठाकर देखा। वाकई चारों पायों के नीचे कागज़ रखे थे। जल्दी से कागज़ उठाकर Ladka कमरे से निकल गया। Raja को पता भी ना चला। सुबह होते होते वो फिर घास के ढेर के अंदर छुप गया और इसी घास के ज़रिए जब Mahal से बाहर आ गया तो अपनी कामयाबी पर बहुत खुश हुआ। उसने जल्दी से भेस बदला और अपने मुल्क को रवाना हो गया। सफ़ा नंबर तीस। चंद रोज़ बाद Raja के पास हाजिर हो गया और Raja ने उन कागज़ों को देखा तो बहुत खुश हुआ और Magadh के Raja को ख़त भेजा। Magadh के Raja को जब मालूम हुआ कि कोई खामोशी से उसके कागज़ ले गया तो उसकी चालाकी पर हैरान हुआ और अपनी लड़की की Shaadi उस नौजवान से कर दी और अपना आधा राज भी उसे दे दिया और सब मिलजुल कर Mahal में रहने लगे। इस तरह लड़के का Khawab पूरा हो गया। Shaadi करने के बाद वो अपनी Maa के पास गया और उसे Mahal में ले आया। उसने अपने Guru को भी अपने यहाँ बुला लिया। उस दिन उसने इस Khawab को सुनाया जो अब सच हो चुका था। सवालात एक, औरत अपने लड़के को क्यों पढ़ाना चाहती थी?
दो, लड़के ने क्या Khawab देखा? Teen, लड़के ने Khawab की बात किसी को क्यों नहीं बताई? चार, Raja ने लड़के को क्यों कैद कर दिया? पाँच, लड़के ने पहले सवाल का क्या हल बताया? छः, लड़के ने गायों को पहचानने की क्या तरकीब बताई? सात, Raja के छुपाए हुए कागजों को लड़के ने कैसे तलाश किया?
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर अफशान सिद्दीकी, तकनीकी समन्वय बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.